धरती पे चमकूंगी मैं तारा बनूंगी। सावित्री की बेटी मैं तारा बनूंगी। सतीबा की बेटी मैं सहारा बनूंगी। सावित्री बनूंगी मैं।
तारा बनूंगी तारा बनूंगी मैं सहारा बनूंगी।
महात्मा ज्योतिबा फुले इस वाड़ा में हम लोग हैं जहाँ पर महात्मा ज्योतिबा फुले और सावित्रीबाई फुले ने खुद यहाँ पर समय बिताया है, क्रांति की शुरुआत की है, शिक्षा का आंदोलन यहाँ से शुरू हुआ है। और ऐसे में आप मेरे पीछे देख पा रहे हैं अ, महात्मा ज्योतिबा फुले और सावित्रीबाई फुले इनकी तस्वीर है। और साथ ही यहाँ पर तमाम छोटी छोटी बच्चियाँ हैं जिन्होंने सावित्रीबाई फुले इनके वेशभूषा के अंदर में अ, कुछ बातचीत इनसे हम करेंगे। अ, बहुत ही अ, आप देख रहे हैं कि कितने सुंदर ये सभी लोग लग रहे हैं और इनका ये मानना है क्या सोच रखते हैं या कितनी जानकारी है इनको सावित्रीबाई फुले को लेकर, ये बातचीत हम इनसे करेंगे, पूछेंगे, सवाल करेंगे। छोटी छोटी बच्चियां हैं, अब आज अ, अपने स्कूल को समाप्त करने के बाद में या फिर स्कूल के माध्यम से इनको यहाँ पर लाया गया है। तो अ, कौन बात करेगा, क्या नाम है बताइए आपका?
मेरा नाम खुशी है।
और आप सावित्रीबाई फुले को जानते हैं?
हाँ जानती हूँ।
उनकी जयंती कब होती है?
तीन जनवरी।
अच्छा, और सावित्रीबाई फुले के पिता का, सावित्रीबाई फुले के जो हस्बैंड थे, है ना, जो पति थे, क्या नाम है उनका?
ज्योतिराव।
तो आपको कब पता चला कि सावित्रीबाई फुले ने हमारे लिए स्कूल खोली थी, बच-, छोटी बच्चियों के लिए स्कूल खोली थी?
मैं जब स्कूल गई थी तब मुझे हम हमारे टीचर ने बताया था।
क्या नाम है आपके टीचर का?
मेरे टीचर का नाम मे मेधा हातवलकर है।
और कौन हिंदी जानता है? आपका नाम बताइए, क्या नाम है?
अन्विषा.
कौन सी स्कूल में पढ़ते हो आप?
पी एम सी मनपा पी एम सी स्कूलमध्ये.
जी, क्या नाम है, अ, क्या पता है आपको सावित्रीबाई फुले के बारे में या कब जय- जयंती होती है उनकी?
तीन तीन जानेवारी त्यावेळेस त्यांची जयंती असते.
यहाँ पर बच्चे मराठी में बात कर रहे हैं क्योंकि हम पुणे में हैं और ख़ास तौर पर ये मराठी बोलते हैं। यहाँ पर भी काफ़ी छोटी छोटी बच्चियाँ हैं। क्या नाम है आपका?
प्रियंका.
अ, कौन सी स्कूल में पढ़ती हो?
P M C school one hundred fifteen G.
अ, सावित्रीबाई फुले की जयंती कब होती है?
तीन जनवरी.
अच्छा, अ, उन्होंने सबसे पहली स्कूल तीन जनवरी, अ, उन्होंने सबसे पहली स्कूल कब खोली?
एक जनवरी.
एक जनवरी, कहाँ पर पता है?
भिडेवाड़ा पर.
अच्छा, बच्चियों को जानकारी है। आप सोचिए कि आज इतनी उम्र के अंदर में भी वो सावित्रीबाई फुले और महात्मा ज्योतिबा फुले के माध्यम से जो स्कूलें खोली गई, यह उनका आंदोलन उनको जान रही है। ये छोटी छोटी बच्चियां हैं। क्या नाम है आपका?
स्नेहल.
सावित्रीबाई फुले को जानते हो?
हो.
आ, उन्होंने आ, सब बच्चियों के लिए स्कूल खोली थी, आपको पता है? आ, और मुझे बताइए कि आ, इस फुलेवाड़ा में आप पहली बार आए हैं, इसके पहले भी आए हैं?
इसके पहले भी आई हूँ.
कब आए थे?
बहुत साल हो गए आई.
बहुत साल हो गए। आपकी तो उम्र छोटी है <laughs> तभी बहुत साल पहले। चलिए ठीक है। अभी ये बच्चियों के माध्यम से हमें पता चला है कि अ, सावित्रीबाई फुले की जयंती के उपलक्ष्य पर ये कुछ अ, उनके याद में, उनकी शान में एक गीत भी गाना चाहते हैं। अ, सुनेंगे और आप भी सुनकर कमेंट बॉक्स में बताइए कि इनका गीत आपको कैसा लग रहा है।
की बेटी मैं
तारा बनूंगी।
तारा बनूंगी
मैं सहारा बनूंगी। साथी
बाकी बेटी मैं सहारा बनूंगी, सावित बनूंगी मैं
मैं सहारा बनूंगी।
गगन में चमके गंदा
गगन में चमके चंदा,
धरती पे मैं चमकूंगी, धरती पे चमकूंगी मैं
बनूंगी, धरती पे चमकूंगी मैं तारा बनूंगी। सावित्री की बेटी मैं तारा बनूंगी, सतीबा की बेटी मैं सहारा बनूंगी, सावित्री बनूंगी मैं
तारा बनूंगी, तारा बनूंगी मैं सहारा बनूंगी।
पे स्कूल है। आजकल के लड़के लड़कों को हम बताते हैं ये मत करो वो मत करो, लेकिन क्या करना चाहिए ये बताने के लिए हम यहाँ पे आए हैं। आजकल के बच-, लोगों, बच्चों को, छोटे-छोटे बच्चों को ही-मैन स्पाइडरमैन मालूम है, लेकिन जो अपने महामानव है जिन्होंने अपना पूरा जीवन इस देश के लिए, इस समाज के लिए व्यतीत किया, उनको नमन करने के लिए हम यहाँ पे आए हैं। अगर ब-, स्कूल से ही हम लाएंगे तो इनको मालूम होगा, क्योंकि इनके जो माँ बाप है वो बहुत गरीब है और कुछ, अ, बर्तन मांजने का या तो कोई सब्जी बे-, बेचने का काम करता है, इनको तो टाइम नहीं होता। लेकिन टीचर होने के कारण मुझे ऐसा लगता है कि चलो हम बच्चियों को ऐसे बताएंगे तो आगे चल के ये स्फूर्ति स्थान है, ये ऊर्जा स्थान है। हर एक औरत ने यहाँ पे आके एक ऊर्जा लेके जाना चाहिए। जैसे कि नवरात्र में हम, अ, कितने दो दो तीन तीन किलोमीटर रुकते हैं और माता जी के दर्शन लेते हैं, लेना चाहिए। लेकिन ये भी तो जीवित माता जी थी जिन्होंने पूरा गोबर, अ, द-, अपना पत्थर खा के भी अपना हद हद नहीं छोड़ी। जो बच्चियों को पढ़ाने के लिए वो जाती थी तो उनको उस, उस टाइम के कर्मठ लोग, अ, गोबर मारते थे, पत्थर मारते थे, तो भी सावित्रीबाई डरी नहीं। अगर वो डरी होती तो आजकल की कोई भी औरत नहीं पढ़ी होती, बस चूल, चूल्हा और बच्चे में ही वो, अ, ये होती थी। इसलिए उनके ऋण में हमें रहना चाहिए, इनके एहसान में हमें रहना चाहिए। मैं यहाँ पे हर औरत को, हर लड़की को यहाँ पे मैं निवेदन करूँगी कि ज़िंदगी में, जिंदग-, पूरी ज़िंदगी उन्होंने तुम्हारे लिए दे दी, पूरी ज़िंदगी तुम्हारे लिए कुर्बान कर दी, फिर आप यहाँ पे फुलेवाड़ा पे क्यों नहीं आते? तो आना चाहिए और यहाँ पे नमन करना चाहिए। साल भर में 3 जनवरी को आना ही आना चाहिए। यहाँ से बहुत सारी स्फूर्ति मिलती है, जो मेरी टीचर ने बचपन में मुझे प-, सिखाया था कि ये फुलेवाड़ा है। सो मैंने जब, जब भी ठान ली थी कि मैं भी टीचर बनूंगी और मेरी बच्चियों को मैं भी यहाँ पे लाऊंगी। तो इसलिए हम गए 20 साल से हर एक टाइम अलग-अलग स्कूल की लड़कियों को अलग-अलग थीम लेके आते हैं और बच्चियों के अपने महान मानव के कार्य को यहाँ पे समझाने की कोशिश करते हैं।
जी, मुझे बताइए कि क्यों ज़रूरी लगता है कि महात्मा फुले, सावित्रीबाई फुले और तभी जितने भी हमारे बहुजन महापुरुष हुए, इनका संघर्ष इन छोटे-छोटे बच्चियों को या फिर इनके उम्र के जो बच्चे हैं उनको पता हो?
ये भारत देश का अगला भविष्य है और छोटे बच्चों के मन पे जो कोरी पाटी होती है उसके ऊपर जो लिखा जाता है वो लास्ट तक रहता है। जैसे कि हम छोटेपन में जो पढ़ते हैं वो लास्ट तक ध्यान में रखते हैं। सो यही बात समझकर हमने मन में रख के छोटे बच्चों को यहाँ पे लाते हैं। बड़े लोगों के सिर पे बहुत कुछ लिखा है, वो पहुँच के अलग लिखना ये तो बहुत नामुमकिन काम है, लेकिन ये छोटे छोटे बच्चियाँ हैं जिनको जिनको अभी ही संस्कार करने की ज़रूरत है, इसलिए हम छोटे बच्चों को ही यहाँ पे लाते हैं।
तो यहाँ पर हमने जो बातचीत की, आप साफ तौर पर देख सकते हैं परवरिश कितनी ज़रूरी होती है एक जीवन के अंदर में, और परवरिश अगर आज इनको इस उम्र में मिल रही है तो आने वाले भविष्य में इनका भविष्य जो है ज़रूर उज्जवल होगा, ऐसी उम्मीद हम लगा रहे हैं। क्या सोच रखते हैं इस पूरे वीडियो को लेकर, क्या मानना है आपका सावित्रीबाई फुले की इस जयंती को लेकर? उन छोटी बच्चियों ने जिस प्रकार सावित्रीबाई फुले के इनके वेशभूषा में ये संघर्ष जान रहे हैं महात्मा ज्योतिबा फुले, सावित्रीबाई फुले का, तो इसको लेकर आपकी प्रतिक्रिया हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।
जय ज्योति क्रांती सूर्य महात्मा ज्योतिराव फुलेंचा क्रांती ज्योती सावित्रीबाई फुलेंचा जय ज्योति विश्वरत्न बाबासाहेब आंबेडकरांचा।
बने रहे thethink पर, तब तक के लिए जय भीम, जय भारत।
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुंचाने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।